हमने देखा point A, B, C, D, E अब भी हम देखेंगे point number F point number F को देखने के लिए देखे point number F एक ऐसा point है जो हमारे पीछे होता है कान के पीछे सब लोग इस bone को फील करिये bone है इसको मुलते बोन फील हो रही है? ऐसे करिये? पीछे इस bone फील हो रही है? अगर हम कान के, कान के हम यह हमारा कान में है इसे हम क्या बोलते है? tragus, tragus बोलते हैं कान में? tragus सबको पता है इस tragus के अगर हम lower border से जाए पीछे और यह bone के उपर अगर हम एक mark बना दे तदी हमारा अगला point इसको मुलते है point number F मैं फिर से बता रहा हूँ हमारा जो tragus जहां खतम होता है नीचे है अगर मैं उस लेवल से पीछे के तरफ जाऊं और यह bone के उपर, mastered bone के उपर एक point बना दो तो यह हमारा अगला point इसका नागर point number F no, hairline के उपर नहीं है यह जिस्ट bone के उपर है, जहां bone स्टार्ट होती है अगर मैं इस point से नीचे उतर जाऊं कहां नीचे थोड़ा उतरू हूँ और यह खड़ा जैसा मिलेगा, यह जहां bone कतम हो रही है तो F point मिल गया तो इस bone से मैं जैसे नीचे उतरूँ ना जो अगला point है वो point है G, अगर जी फिल से बूल गया तो F हो गया और उससे नीचे उतरता हूँ तो जो खड़ा जैसा मिलता है, यह मेरा point है G, इसको भी मैंने तीन पार्ट में डिवाइट किया है G1, G2, G3 G1, G2, and G3 1, 2, 3 अभी हमारा जो target है, होगा point number F तो F is very good for lower back again, F is very good for lower back अगर किसी को vertex में पेन हो और इसके साथ साथ अगर इसको lower back pain हो रहा है, तो F point बहुत अच्छा है तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें भी कोई इंटी का कोई direction नहीं है तो हम आराम से, अभी जैसे कि इनको थोड़ा सा lower back pain है तो हम F point लगाते हैं और हम देखते हैं, अगर इससे इंको फरक पड़ता है तो ठीक है नहीं तो हम इंको फिर D point लाएज़े अभी देखे, इससे कुछ दर्द में कम है, काफ मिसल्स का देख कम होगे ना, तो यह जो F point है, यह हमारे पूरे lower back पर काम होगता है, ठीक है? अब ठीक, आप अपने के सब्सक्राइब